परशुराम जी के बारे में लेकिन परशुराम जी के एक चीज जादा महत्पून है परशुराम जी ने अपनी मा का ही सरकार दिया लेकिन क्यों काटा इसके पीछे कितने लोगों का कारण था ये सब जानेंगे आज इस वीडियो के दौरान परशुराम जी जमदर्गी और युगा के पुत्र थे कहते हैं जमदर्गी अपनी क्रोध के कारण बहुत ज़्यादा मश्रूर थे परशू राम जी भगवान शिक्त के पुत्र माने जाते हैं कहते हैं कि गोर्द पस्या करने के बाद उन्हें परशू राम के रूप में एक पुत्र प्राप्ट हुआ कहा जाता है कि परशू उनका नाम इसलिए भी पढ़ा उनका नाम परशुराम पड़ा परशुराम जी अपनी मा का बहुत ज़्यादा आदर करते थे उनका कहना भी मानते थे और पिता की बात उनके लिए एक पत्थर की लगे थी कहते हैं कि परशुराम जी रिनुका के पुत्र थे इस कारण से वह छत्रिये भी थे परशुराम के माता पीता बहुत जड़ा अध्यात्मिक थे और जिस कारण से उनकी माता प्रेनुका पानी पर अधिकार था, और उनके पिता अगरिम पर अधिकार था, कहते हैं कि उनकी माता जोगी घिली मिट्टी के घड़े में पानी भरकड लेकर आती थी, तो वह पानी उ में थोड़ा मन्मिछलिक था जिसकारण से में पानी भड़ने तो गई लेकिन पानी बड़क फूटने बर रिशी के ऊपर पानी गिर दिया जिसकारण रिशी ने उन्हें श्राप दे शाप में उनसे कहा कि आप परशुराम को बुलाओ, परशुराम को बुलाने के बाद उन्होंने परशुराम से कहा कि आप अपनी माता का सरधर से अलग कर दो, और परशुराम ने उनकी आग्यापा कर सरधर से अलग कर दिया, और ये ख्रिशी देखकर बहुत जादा परशन ह अपर्शन होने के बाद उन्होंने कहा कि तुम्हें एक बर्दान मंगो। तो उन्होंने बर्दान में मंगा कि आप मेरी माता को फिर से जीवन दान दीजिए क्योंकि उनकी कोई कल्ती नहीं थी। तब उन्होंने उन्हें जीवन दान दिया और रेड़काव को नया जीवन प अंबर चार एक बार परश्णुराम जी आई दिशन परवती नाथा कि लेकिन उसी वक्त उन्हें बीश रास्ते में गणिश्ग भगवार ने अगरे किया कि वह न आ जाए लेकिन वह चाहते थे कि परवती के वे दर्शन कर ले और उन्होंने कहा कि नहीं आप नहीं जा सकते क्योंकि पारवती ने उन्हें आग्या दी थे कि कोई भी उनसे मिल ले रहा है फिर परशुराम ने गड़ेश से कहा कि आप मुझसे यूदिकेजे तो गड़ेश भगवान ने उनकी आग्या का बालन कर देवे उनसे यूदिकिया और परशुराम और गड़ेश भगवान में यूदिके दोरान उन्होंने गड़ेश भगवान का सर काड़ दिया इस बात को देखकर पारवती नाराज हो गई और इतना क्रोध हुआ कि उस ग्रोध में आकर उन्होंने परशुराम जी के ऊपर अपना सारा गुस्टा निकाल दिया उस गुस्टे के ऊपर भगवान शिप भी उन्हें रोक नहीं पाए परशुराम जी को जब भगवान गड़ेश ने माफी दिलाई जब पारवती ने कहा उनसे च्छत्रियों का रक्त भाने के बाद भी आपका पेट नहीं भरा जो आपने मेरे पुत्र को भी मार ड़ा तो उन्होंने परशुराम ने परवती माता से माफी मागे और भगवान गरेश ने उनसे कहा कि उन्हें माफ कर दिया जाए और मापरवती ने उन्हें माफ करने के बार परशुराम को परशु उपहार में दिया तो ये थे वे कारण जिस कारण से परशुनाम ने अपनी माता का सेर काटा था मेरी वीडियो को लाइट, शेर और सब्सक्राइब करना ना बुलें